चलिए आगे बढ़ते हैं और उत्तर प्रदेश के Barabanki की बात करते हैं। बीती रात एक बड़ी सड़क दुर्घटना हो गई और उसमें राम सनेही घाट इलाके में खड़ी एक बस में ट्रक ने पीछे से आकर भयानक तौर पर टक्कर मारी। हादसे में ट्रक सवार 18 मजदूरों की मौत की खबर है, जबकि 25 से ज्यादा लोग घायल हो चुके हैं। देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट में।
इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि यह सड़क हादसा कितना खतरनाक होगा और भयानक भी। उस वक्त यहाँ कैसी अफरा तफरी मची होगी। उत्तर प्रदेश के Barabanki से आई इन तस्वीरों ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया। बीती रात हुए सड़क हादसे ने 18 लोगों की जान ले ली है। बताया जा रहा है कि ये बस पंजाब के लुधियाना से बिहार जा रही थी। Lucknow अयोध्या हाईवे पर बस का एक्सल टूट गया। हाईवे पर बस खराब हो गई तो कुछ यात्री बस से निकलकर बाहर टहलने लगे। इस दौरान पीछे से आए तेज रफ्तार ट्रक ने बस को टक्कर मार दी। इस हादसे में 18 लोगों की मौत हो गई और 25 से ज्यादा लोग घायल हो गए।
कई लोग बस के साइड में, कई लोग बस के सामने लेटे हुए थे, क्योंकि उनको ड्राइवर ने ये बताया कि उसको जो है रिपेयर करने तक उनको समय लगेगा। तो रात्रिकाल में वो विश्राम कर रहे थे। उसी समय पीछे से एक ट्रक आकर इस बस के साथ जब एक्सीडेंट कर लिया, जिसमें बस इनके ऊपर चढ़ गया और उसके लिए बहुत काफ़ी संख्या में लोगों की कैजुअल्टी हुई, लोग इंजर्ड हुए।
जिस वक्त यह हादसा हुआ उस समय भारी बारिश हो रही थी। तेज बारिश के कारण राहत और बचाव के काम में परेशानी आ रही थी। बस के अंदर फंसे लोगों को बाहर निकालने में पुलिस को काफी मशक्कत करनी पड़ी। स्थानीय लोगों की मदद से पुलिस ने मृतकों और घायलों को बाहर निकाला। घायलों का Lucknow और Barabanki के अस्पतालों में इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि हादसे का शिकार हुए सभी लोग बिहार के हैं। पुलिस उनकी पहचान करने में जुटी है। UP के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने Barabanki सड़क हादसे पर दुख जाहिर किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी हादसे में मारे गए लोगों के प्रति संवेदना जाहिर करते हुए प्रधानमंत्री नेशनल रिलीफ फंड से हादसे में मारे गए लोगों के परिजनों को 2-2 लाख रुपए मुआवजा और घायलों को 50,000 रुपए देने का ऐलान किया है।